कि अब बॉर्णिंग तुडेंट्स अब लोग में पूर्ट फ़स्ट में पुड़ा था पॉलिमर्स के क्लासिफिकेशन में हो नो पॉलिमर्स अब को पॉलिमर्स क्लासिफिकेशन में हम एकॉर्डिंग तुडेंग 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 तो सूर्स के एक ओरने अगर हम बात करते हैं, पहले हमारे होते हैं नेचुरल पॉलिमर्स, संथेटिक पॉलिमर्स, सेमी सिंथेटिक पॉलिमर्स. semi synthetic polymers तो बात आती है कि natural polymers क्या होते हैं natural polymers क्या होते हैं यह हमारे ऐसे polymers होते है जो हमें nature में मिलते हैं that means they are synthesized by the nature that means plants or animals में present होते हैं इनको हम बोलते है natural polymers means these are the polymers these are the polymers that obtained that obtained from nature nature में plant और animals से basically हम मिलते हैं that obtained from nature उनको हम बोलते है natural polymers जैसे natural polymers में हमारी natural rubber होती है हमारी starch है cellulose है यह हमारे नेच्रल पॉलिमर की सिल्क है तो हमारे नेच्रल पॉलिमर की के टेगरी में आते हैं cotton है तो इस तर्च तो हमारे नेच्रल पॉलिमर की के टेगरी पे आते हैं यह हमारे नेच्रल पॉलिमर है अब इसके अगे नेच्रल पॉलिमर की सिंथेटिक पॉलिमर में इसे होते है जो मैड मेड पॉलिमर से इंगों होते हैं synthetic polymers कहते हैं, क्या कहते हैं, synthetic polymers कहते हैं, that means, these are polymers that are man-made, यह man-made होते हैं, and prepared by prepared by special process, और हर एक polymers को prepare करने जाएं की special process है, उसकी specific conditions है, उसी के एक और इम इसको prepare किया जाता है, तो ऐसे polymers को उन बोलते हैं, synthetic polymers, अब synthetic polymers में जैसे example है महारा, polythene, polythylene, nylon, 6,6, orlon, यह समारे synthetic polymers की category में आते हैं, अब synthetic polymers की बाद हम बात करते हैं, semi-synthetic polymers, semi-synthetic polymers, semi-synthetic, इन में natural polymers की कुछ ingredients मिला देते हैं, और synthetic ingredients की मिला देते हैं तो हमारे, semi-synthetic polymers, prepare हो जाते हैं, that mean these are the polymers, these are the polymers that are prepared by, prepared by mixing natural and natural polymers, with some synthetic acids, some synthetic acids, कुछ उसमें क्या जरते हैं हम रोग, synthetic substances add कर देते हैं, मिला देते हैं, उससे हमारे जो होते हैं, semi-synthetic polymers बन जाते हैं, इनका एक्जाम्पल है, vulcanized rubber, कि शुब्र, vulcanized rubber, तो जो हमारे बने होते हैं, बनाय जाते हैं, इसमें हमारे नेशर बन जो होती है, उसको कोग के साथ, कार्बन के साथ और सुलफर के साथ बॉयल करते हैं, बॉयल करने सिजमें क्रॉक्पलिक्स बन जाते हैं, तो इसकाहरे से ह। हुमारे हैं वूंग से मिलते हैं जैसे संधे सुम्हारे भीद से कह stripes गप॑लिमर्स कुछ ब्रसेस के तियार किया करेंड गार को बोलते हैं yang we sing ready polymers यह सारे के सारे मारे synthetic polymersい सब्हारे बात करते हैं यह च्छक सब्राइब कर दो तुर्सित חण सब्राइब करते मैं Eu can सब्सक्राइब करते हैं उसमें देखते हैं तो ब्रांच चैन की स्ट्रक्चर के एकॉर्डिंग पॉलिमर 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 तो थी टाइब के होते हैं उनको भी हम लोग डिसकस करते हैं अब लोग बाता हैं क्लासिफिकेशन आँ polymers according to structure according to structure structure की according हमारे होते हैं linear polymers linear polymers होते है इनकी जो polymers एक chain है वो एक straight line होती है आपस में कहीं पर भी branching नहीं होती उनकों कोते है linear polymers उनकों क्या कहते है linear polymers कहते है means these are the polymers these are the polymers in which polymer chain is polymer chain is straight and no link is between the polymer chain इनकी polymer chain में कोई भी link is present नहीं होता है इनकों को होते है linear polymers अब एक्जाम्पल जैसे सब्सक्राइब को होते हैं इनकी जो chain है वो आपस में सब्सक्राइब है इनके बीच में किसी भी चाइब का कोई भी link is present नहीं है इनकी पॉलिमर्स पॉलिमर्स को गोते हैं linear polymers यह हमारे जो है linear polymers है cb chain चली जाती है यह आपस में गुश्य पसाब की अभी जॉइन नहीं है इसकों गोते हैं linear polymers वो कहते हैं linear polymer example है जैसे की poly it highly यह हमारा एक linear polymer है poly it highly नहीं उती है कि लीनिय के बाद करते हैं ब्रांच चेंग पॉलिमर्स लाइज कंपर से तो नहीं होती लेकिन उनमें पारिशा ब्रांची प्रेजेंग होती है इस तरह से ब्रांच उस नहीं होती है में ब्रांच हमें देखने को मिल जाती है उनकों बोलते हैं ब्रांच चेंड पॉलिमर्स अब दोनों में फ़र्ग क्या होता है कि हमारे जितने भी लीनियर पॉलिमर होते हैं बैसिकली यह नेचर में सौफ्ट होते हैं ब्रांच होते हैं आसाने से मूड जाते हैं मॉडेबल होते हैं फ्लक्सिबल होते हैं तो वह जासकता है नहीं जा सकता है तो comparatively hard मिलेंगे हमारे तो होते हैं हमारे branch chain polymers मिंस जिनकी polymeric chains में branching देख में मिलती है उनको बहुते हैं branch chain polymers means these are the polymers in which polymeric chains have partial branching इनमें partial branching present होती है जिससे इनका जो physical nature है वो change हो जाता है उसमें खुरा सा chain जाता है फरका जाता है example जैसे इसका है हमारा PVC जिससे बार्से ब्रांचिंग प्रेजन्ट होती ही क्लोविन की विज़े से PVC हमारा हो जाता है styrene हो जाती है polystyrene polystyrene तो बार्से ब्रांचिंग में देखने को मिलती है तो यह हमारे होते हैं branch chain polymers होते हैं इनको इस तरह से classify कर लेते हैं अब बात करते हैं क्रास लिंग पॉलिमर्स की क्रास लिंक्ड पॉलिमर्स इसे पॉलिमर्स होते हैं इनकी जो पॉलिमर्स होती है उनके आपस में लिंकेस प्रजेंट होता है मतलब वो पॉलिमर्स आपस में जुड़ी होती हैं उनको बोलते हैं आपस क्रास लिंक्ड पॉलिमर्स में इस तीन अग्ड पॉलिमर्स इन विच जैन्स आर अटेज बिट इच अदर पॉलिमर्स आपस में जुड़ी होती है इस तरह से लिंकों होते हैं और प्रास लिंक्ड पॉलिमर्स बहुत ही हार्ड होते हैं इनके मेल्टिंग और बॉलिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा होते हैं ऐसे पॉलिमर्स के इनका एक्जांपल है जैसे की वैकलाइट वैकलाइट हमारा जो होता है क्रॉस लिंक्पॉलिमर होता है dove हमारा क्रास्फलिं क्वॉलिमर होता है इनकी जो पॉलिमरिक चेंज हे न आपस में पूसर के साथ डू स्थी कोच न रजाती है धी ति यह मैं ठीक और काप्यु को दिसक्ष छोटोंक जाती है वेमारे होते हैं